स्वागत है दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त Dhananjay Singh आप सभी का स्वागत करता हूं। और दोस्तों इस लेक्चर में हम लोग डिटेल बातचीत करेंगे यूपी स्पेशल से कुछ संबंधित जो है चार पांच पॉलिसीज़ हैं, और साथ ही साथ हम लोग देखेंगे कि उत्तर प्रदेश से संबंधित कुछ स्कीम्स हैं जो आपके मुख्य परीक्षा होने जा रही है, उसमें बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो जो लोग भी मुख्य परीक्षा दे रहे हैं या जिनके दोस्त मित्र भाई बहन रिश्तेदार कोई भी दे रहा है तो उनको ये वीडियो ज़रूर रिकमेंड करें। और जो लोग भी आगे मुख्य परीक्षा देंगे उनको ये सारी पॉलिसीज़ स्कीम्स याद होनी चाहिए। तो आइए इसको शुरू करते हैं दोस्तों। मैं इस लेक्चर में आपको आपको डील करूंगा उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण पॉलिसी जो है 2020, यानी कि उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स जो मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी है 2020 के बारे में हम लोग डिटेल बातचीत करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Abhiyaan Civil Services में और मैं आपका दोस्त Dhananjay Singh आप सभी का स्वागत करता हूं। उत्तर प्रदेश प्रारंभिक परीक्षा जो लोग क्लियर कर चुके हैं, मुख्य परीक्षा लिख रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और जो लोग भी अगले साल मुख्य परीक्षा देंगे उनके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं यहाँ पर। <clears throat> तो दोस्तों हम देखेंगे उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020 और ये क्लासेस जो है इंग्लिश मीडियम में भी होंगे। आप लोग जो लोग भी चाहें इंग्लिश मीडियम में, जो चाहें वो हिंदी मीडियम, दोनों में ही ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए इसमें शुरुआत करते हैं कि सूचना प्रौद्योगिकी एवं इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा नोटिफाई किया गया है कि आ, किया गया था कि इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020 लागू की जाएगी, जिसमें 24/7 जो है ऑपरेशन तथा सभी तीन शिफ्ट में महिलाओं को रोजगार की अनुमति प्रदान की जाएगी। हम लोग देखते हैं कि इसका जो है आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं Dhananjay Singh आप सभी को पिछले सात वर्षों से विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी के लिए यूपीएससी, UPPSC, बीपीएससी, एमपीपीएससी के लिए गाइड कर रहा हूँ। मेरे ढेर सारे स्टूडेंट जो है सेलेक्ट हो चुके हैं। ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही क्लासेस हमारी होती हैं। अभी जो है प्रयागराज में आप हमारी ऑफलाइन क्लासेस ले सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं इसमें उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020 के बारे में। तो उत्तर प्रदेश प्राचीन इतिहास वाली भूमि संसाधनों और सांस्कृतिक विरासत में समृद्ध है। यह 200 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक के सकल घरेलू उत्पाद के साथ भारत की सबसे बड़े राज्यों में से एक है और लगभग 240 मिलियन लोगों के साथ देश में इसका सबसे बड़ा उपभोक्ता आधार है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे ही कोई आप प्रश्न लिखते हैं तो खास करके जो पॉलिसीज़ पे जो प्रश्न आते हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, क्योंकि आपको पता है कि किसी भी प्रकार से अगर आप पॉलिसी लिखेंगे तो वो कम से कम 15 से 20 पेजों में पेजेस में वो होती हैं और उस पेजेस को आप कंसाइज करने के लिए सिर्फ इतना ध्यान रखिए कि इसका इंट्रोडक्शन दे दीजिए कि भाई उत्तर प्रदेश के बारे में इस पॉलिसी बनाने के पीछे की जो भूमिका है, थोड़ी सी दो लाइन चार लाइन इसमें भूमिका मैं थोड़ा ज़्यादा दे रहा हूँ, आपको निबंध में भी काम आएगा। दूसरा यह है कि उसके बाद इसका विजन क्या है, मिशन क्या है, लक्ष्य क्या है।
इतनी ही चीजें आप लिख देंगे, विजन, मिशन और टारगेट या ऑब्जेक्टिव लिख देंगे तो पूरा पॉलिसी के बारे में कंप्लीट जानकारी हो जाती है। ऐसा नहीं कि एक एक प्रावधान किन किन लोगों को वो सब्सिडी दे रहे हैं, क्या कहाँ कहाँ जो है, आ, जो है आ, सेंटर्स खोले जा रहे हैं, ये सब लिखेंगे तब तो हमा, हमारे पास जो है पूरा का पूरा कॉपी ही भर जाएगी। तो आपको ध्यान क्या रखना है कि इंट्रोडक्टरी बातें करनी है कुछ जो पॉलिसीज में होती हैं, उसका विजन क्या है, मिशन क्या है और लक्ष्य क्या है, इन्हीं पर हमें फोकस करना है। तो हम लोग पहले देख लेते हैं कि क्यों जो है उत्तर प्रदेश में जो ये विनिर्माण पॉलिसी है वो क्या-क्या बदलाव ला सकती है, ठीक है ना। अब देखिए उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स में देखिए इसका एक लक्ष्य दे दिया गया है के अंतर्गत अगले पांच वर्षों में चालीस हजार करोड़ निवेश का लक्ष्य रखा गया है, ठीक है ना। तो इस तरीके से टारगेट होंगे, पांच छह टारगेट होते हैं हर पॉलिसीज के, मिशन विजन होता है, उन्हीं को अगर आप लिख देते हैं तो आपकी पॉलिसी पर हंड्रेड परसेंट जो है इंफॉर्मेशन हो जाती है। मेट्रो रेल हो, एक्सप्रेसवे हो, फ्रेट कॉरिडोर हो जैसी परियोजनाओं में तेजी से औद्योगिकरण और सरकारी खर्च के साथ साथ पश्चिमी तट को भारत के पूर्वी तट से जोड़ने वाले राज्य आईटी शहरों और पार्कों, इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण समूहों, औद्योगिक क्षेत्रों, राज्यव्यापी ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी, एशिया का सबसे बड़ा निर्माणाधीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जेवर और गौतम बुद्ध नगर में यमुना एक्सप्रेसवे पर भारत का पहला प्रस्तावित इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रॉनिक्स शहर राज्य के राज्य ने त्वरित विकास और विकसित समाज की दिशा में एक क्या है प्रक्षेवक्र लिया है, यानी कि एक नया मोड़ लिया है, ठीक है ना। तो ये आपको इंट्रोडक्टरी बातें हैं। ओप्पो मोबाइल हो, हायर इलेक्ट्रॉनिक्स हो, टीसीएस हो, आईबीएम हो, विप्रो हो, एसटी माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स आदि जैसी कंपनियों की उपस्थिति के साथ आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स क्षेत्र में राज्य उद्योग में अत्यधिक योगदान दे रहा है। और सैमसंग, एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स, एचसीएल की दीर्घकालिक स्थापना पर इसे क्या है, इसे प्राउड है, इसे गर्व है कि बड़ी-बड़ी कंपनियां जो है अब उत्तर प्रदेश में आ रही हैं। राज्य में दो दशकों से अधिक के सकल संचालन उद्योग की मांग को पूरा करने वाले आईआईटी, आईआईएम, आईआईटी और ट्रिपल आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाली और प्रतिष्ठित इंजीनियरिंग कॉलेजों जैसे प्रमुख संस्थानों की उपस्थिति के साथ साथ राज्य में प्रचुर मात्रा में कुशल जनशक्ति भी है। ये इसकी भूमिका हो गई कि ये सारी जो है हमारे पास पहले से ही हैं और कुछ डेवलप किए जा रहे हैं। अब जो है उत्तर प्रदेश को विकसित बनने से रोकने के लिए सिर्फ जो है समय ही जिम्मेदार है। ये सारे संसाधन यहां पर पहले से ही हैं। क्लियर है ना। अब हम देखेंगे कि electronic system design and manufacturing ESDM पारिस्थितिकी तंत्र विकास में तेजी लाने के लिए यूपी इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020 इसके द्वारा पूरे राज्य में राज्य को कवर करती है और नीति के तहत सभी प्रोत्साहन यूपी में अपना आधार स्थापित करने वाली सभी पात्र इकाइयों को लागू होंगे।
अब चाहे तो आप प्रश्न यहीं से शुरू कर सकते हैं, चाहे तो उसके पीछे अगर आपके पास टाइम हो तो ये तीन भूमिकाएं जो है आप याद रख लीजिए कि क्या-क्या इसे मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने के लिए क्या-क्या इसके पास जो है भूमिका है। अगर आपके पास समय हो तो इन सारी चीजों को आप लिख सकते हैं, नहीं समय हो तो डायरेक्ट आप यहीं से शुरू करेंगे। क्या electronics system design and manufacturing ESDM पारिस्थितिकी तंत्र के विकास में तेजी लाने के लिए यूपी इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति 2020 इसके द्वारा पूरे राज्य को कवर करती है और नीति के तहत सभी प्रोत्साहन यूपी में अपना आधार स्थापित करने वाली सभी पात्र इकाइयों पर लागू होंगे। इससे ईएसडीएम इकाइयों की स्थापना में तेजी आएगी, ठीक है, वृद्धि होगी, जो न केवल अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देगी बल्कि राज्य में बड़े पैमाने पर रोजगार भी पैदा करेगी। तो चाहे आप डायरेक्ट यहीं से शुरू कर सकते हैं, उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स जो विनिर्माण नीति है उसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन अगर आपको देना हो, अगर 150 शब्द में लिखने को आए तो यहीं से शुरू करिए, 200 शब्दों में आए तो आप जो है पीछे 50 शब्द की भूमिका बना सकते हैं। उसके बाद जो है दोस्तों आपको बताना है कि इस पॉलिसी का विजन क्या है, what is the vision of this policy. अब यहां पर हम देखेंगे कि उत्तर प्रदेश को कुशल बल के प्रभावी उपयोग, नवाचार को अपनाने और उभरती प्रौद्योगिकियों के माध्यम से उत्तर प्रदेश के लिए एक महत्वपूर्ण विकास चालक के रूप में इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण उद्योग की खेती के लिए विश्व स्तर पर प्रतिस्पर्धा बुनियादी ढांचे और अनुकूलन नीति वातावरण को पेशकश करके इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग के लिए पसंदीदा गंतव्य के रूप में स्थापित करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। इतनी लंबे जो है ये सीधे सीधे विजन डॉक्यूमेंट आपका इलेक्ट्रॉनिक पॉलिसी से है, तो इतना लंबा आपको नहीं लिखना है, इसको दो तीन पार्ट्स में तोड़ दीजिएगा। राज्य और राष्ट्र की अर्थव्यवस्था के समग्र विकास की दिशा में टिकाऊ पारिस्थितिकी तंत्र जिसमें योगदान दे रहा है उसके लिए आगे बढ़ाना है। तो उत्तर प्रदेश को क्या करना है, कुशल बनाने के लिए, उत्तर प्रदेश के में रोजगार पैदा करने के लिए, उत्तर प्रदेश को उभरती प्रौद्योगिकियों में अग्रणी बनाने के लिए, इस तरीके से आप एक एक लाइन का लिख सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग उद्योग की जो, जो क्या है इंटरनेशनल जो आपका कंपटीशन है उसको बढ़ावा देने के लिए, साथ ही साथ इसके लिए क्या है एक इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग के लिए पसंदीदा गंतव्य यानी कि एक बेस्ट डेस्टिनेशन यानी कि फेवरेबल जो चीजें हैं जो एक कंपनियों को चाहिए, जो मैन्युफैक्चरिंग हब को चाहिए, वो प्रोवाइड करने के लिए यह पॉलिसी बनाई गई। ये इसका विजन है जो कि देश की अर्थव्यवस्था में, देश के रोजगार वृद्धि में, बेरोजगारी दूर करने में, गरीबी दूर करने में आदि सभी में मजबूत हो, ठीक है ना। तो ये इसका विजन डॉक्यूमेंट हो गया। विजन के बाद हम देखेंगे इसमें कि इसका मिशन क्या है। तो इसमें कुल पांच मिशन बताए गए हैं, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश को इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग के लिए पसंदीदा गंतव्य के रूप में स्थापित करना, जो कि इसका विजन भी है और मिशन भी है, लेकिन विजन और मिशन में थोड़ा सा अंतर होता है।
विजन जो है वह लॉन्ग टर्म होता है और उसमें जो है बहुत सारे फ्यूचरिस्टिक एस्पेक्ट होते हैं। मिशन जो है, जो मिशन मोड होता है, मतलब कि जो तुरंत प्राप्त कर लिया जाए और उसके लिए जो है कार्य किया जा रहा हो, ठीक है ना। तो इसको आप ध्यान रखेंगे। क्या करना है, पहला हो गया आपका इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग के लिए पसंदीदा गंतव्य। दूसरा है कि राज्य में विश्व स्तरीय ईएसडीएम पारिस्थितिकी तंत्र को निर्माण करना। अब ईएसडीएम क्या है दोस्तों, तो ये है electronic system device and manufacturing ecosystem को बढ़ावा देना, का निर्माण करना। तीसरा है कि एमएसएमई, अब देखिए एमएसएमई पर आत्मनिर्भर भारत में बहुत सारा पैसा खर्च किया गया है, क्या उस पैसे की उपयोगिता साबित हो पा रही है? तो इसमें तो है ई एमएसएमई उद्यमों को अर्थव्यवस्था के विकास इंजन के रूप में पोषित करना और अनुसंधान, नवाचार, उद्यमिता की संस्कृति को बढ़ावा देना। और पांचवें नंबर पर क्या है, उद्योग के लाभ के लिए क्षेत्र विशिष्ट उच्च गुणवत्ता वाले प्रतिभा पूल बनाना, यानी कि जो टैलेंट पूल है उसका निर्माण करना। तो ये पांच जो हो गए आपके मिशन। इससे पहले हमने विजन देखा, विजन में तीन बातें हैं, तीन चार बातें हैं, उसमें आप लिखेंगे होलिस्टिक फ्यूचरिस्टिक एस्पेक्ट के रूप में। यहां पर मिशन जो है जिसको अचीवेबल निकट फ्यूचर में, निकट भविष्य में हम इसको प्राप्त कर सकें, उसकी बात की गई है। उसके बाद लक्ष्य, ये मेन इंपॉर्टेंट है इसका लक्ष्य, उसके बाद आप कंक्लूड कर देंगे, ये आपका कंप्लीट हो जाएगा उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक्स जो है मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी। चार चालीस हजार करोड़ रुपए के निवेश को आकर्षित करना। तो जैसे हमने देखा ना कि अभी हम लोग इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट जो है अट्रैक्शन अट्रैक्टिव जो हमने इंडेक्स देखा है अभी जारी किया गया है, तो उसमें जो है तेलंगाना और सॉरी आंध्र प्रदेश और उड़ीसा टॉप पर हैं। तो उत्तर प्रदेश भी इसी प्रकार से क्या कर रहा है, इन्वेस्टमेंट को आकर्षित करने के लिए इसमें कितने हजार करोड़ का, चालीस हजार करोड़ रुपए का निवेश आकर्षित करने के लिए इसका मेन टारगेट है। राज्य में तीन इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण क्लस्टर ईएमसी स्थापित करना और राज्यों में तीन उत्कृष्टता केंद्र सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित करना और राज्य में घरेलू विदेशी निवेशकों के लिए ईएसडीएम पार्क स्थापित करना, इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग पार्क स्थापित करना और एफएबी इकाइयों के माध्यम से सेमीकंडक्टर निर्माण में निवेश आकर्षित करना और साथ ही राज्य के भीतर लगभग चार लाख यानी कि पॉइंट फोर मिलियन रोजगार अवसर प्रदान करना इसका मुख्य उद्देश्य है। अब इसके बारे में ढेर सारी और बातें हैं, लेकिन उन सभी बातों को आप एग्जाम में नहीं लिख पाएंगे और ना ही आवश्यक है, आपको इतना ही जानना आवश्यक है। और अगर इतना में से आप 50% भी चीजें लिख देते हैं कुछ आंकड़े हैं, आंकड़ों में मुख्य मुख्य रूप से क्या-क्या चीजें हैं आप देखिए। एक ये है कि 4 लाख रोजगार, 40 करोड़ रुपए का निवेश, ठीक है ना, 3 उत्कृष्टता केंद्र, 3 इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण। अब ये चीजें तो बहुत ही आसान है, मैं धीरे-धीरे आपको याद करा दूंगा, ठीक है ना। तो ये पॉलिसी जो है बहुत ही आसान तरीके से हम लोग आसान भाषा में याद कर सकते हैं। इसके लिए आपको ध्यान क्या रखना है कि उत्तर प्रदेश जो मैन्युफैक्चरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति है, पहले तो उसका क्या लिख देना है आपको, एक छोटा सा परिचय लिख देना है। परिचय लिखने के लिए आपको क्या करना है कि उत्तर प्रदेश का प्राचीन काल से ही आप देख रहे हैं कि ये रिसोर्सेज और कल्चरल का एक बहुत ही बड़ा रिच हेरिटेज रहा है। 200 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक का सकल घरेलू उत्पाद वो है, उत्पाद है इसका। अगर इसकी भूमिका लिखना है तो सभी जितने भी पॉलिसीज आप लिखेंगे ना तो उसमें आप सारी चीजें लिख सकते हैं। 240 मिलियन से ज्यादा लोगों का देश का सबसे बड़ा उपभोक्ता बेस है ये। यहाँ पर मेट्रो रेल है, एक्सप्रेसवे है, फ्रेट कॉरिडोर है और भी बहुत सारी परियोजनाएं हैं। औद्योगिकरण और सरकारी खर्च के साथ साथ ये पूर्व और पश्चिम के बीच जोड़ने की एक कड़ी के रूप में कार्य करता है। आईटी सिटीज हैं, पार्क हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स पार्क्स हैं, मैन्युफैक्चरिंग ग्रुप्स हैं, औद्योगिक औद्योगिक एरियाज हैं और नेशनल नेशनल लेवल पे आप राज्य लेवल पे ऑप्टिक फाइबर कनेक्टिविटी भी है। एशिया का सबसे बड़ा विनिर्माण सॉरी निर्माणाधीन जो है अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। तो यमुना एक्सप्रेसवे है, यहाँ पर पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, इस तरीके से वो क्या करता है, विभिन्न बड़ी बड़ी कंपनियां जैसे कि ओप्पो हो गया, हायर हो गया, TCS, IBM, ST, micro electronics आदि जो है कंपनियों के साथ आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स क्षेत्र में राज्य का बहुत बड़ा योगदान दे रहा है। बड़ी बड़ी कंपनियों की बात करें जैसे सैमसंग हो गया, एलजी हो गया, एल एचसीएल हो गया, ये लॉन्ग टर्म जो है यहाँ पर अपना बेस बनाना चाह रही हैं। तो पिछले दो दशकों में 20 साल में उत्तर प्रदेश ने बहुत ही अच्छे तरीके से अपने आप को ऊपर किया है, चाहे आईआईटी हो, आईआईएम हो, ट्रिपल आईटी हो, इंजीनियरिंग कॉलेजेस हो, ये बहुत सारे संस्थान भी है जो इसको जनशक्ति देते हैं, एक स्किल्ड लेबर फोर्स देते हैं, ठीक है ना। Electronic system design and manufacturing ecosystem को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश में इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण नीति जो है 2020 लागू की, जो कि पूरे राज्य में सभी को कवर करती है। जो भी उत्तर प्रदेश में इकाइयां हैं जो इसके लिए उपयुक्त होंगी उन सभी को मदद की जाएगी और साथ ही साथ उनमें तेजी से विकास करके अर्थव्यवस्था में योगदान देने के लिए एक बड़े पैमाने पर जो कि क्या कर सके, अर्थव्यवस्था में योगदान दे, रोजगार रोजगार में योगदान हो, गरीबी उन्मूलन में योगदान हो, ये सारा जो है आप क्या लिख सकते हैं, प्रस्तावना में लिख सकते हैं। वहीं अगर हम विजन की बात करें, मिशन की बात करें और लक्ष्य की बात करें तो उत्तर प्रदेश को एक स्किल्ड फोर्स और प्रभाव की प्रभावी उपयोगिता और इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए उभरती हुई जो नई टेक्नोलॉजीज है उसके माध्यम से उत्तर प्रदेश के विकास को एक नई दिशा देने के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण उद्योग को बढ़ावा देने के लिए और वर्ल्ड लेवल पर क्या करने के लिए, वर्ल्ड लेवल पर जो है प्रतिस्पर्धा जिसको कंपटीशन को बनाए रखने के लिए एक अनुकूल वातावरण बनाने के लिए इन्होंने क्या किया है, मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी लागू की है, जो राज्य की अर्थव्यवस्था के समग्र विकास की दिशा में एक बड़ा कदम माने माना जाएगा। ठीक है ना, तो ये विजन हो गया। उसके बाद अगर पांच, इसमें पांच या मिशन बताए गए हैं, तो उत्तर प्रदेश ने इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग को जो है बेस्ट डेस्टिनेशन या फेवरेबल डेस्टिनेशन, पसंदीदा गंतव्य बनाने के रूप में स्थापित करना पहला हो गया। राज्य में विश्व स्तरीय ESDM पारिस्थितिकी तंत्र की स्थापना का निर्माण करना, इन, इन जो है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज स्थापित करना, MSME जो उद्यम है उनको अर्थव्यवस्था के विकास इंजन के रूप में स्थापित करना, और तीसरा हो गया। चौथा हो गया अनुसंधान यानी कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट, इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप की कल्चर को बढ़ावा देना। और पांचवा जो है उद्योग के लाभ के क्षेत्र के रूप में विशिष्ट उच्च गुणवत्ता वाले जो टैलेंट पूल है उनको बढ़ावा देना। अगर इसके लक्ष्यों की बात करें दोस्तों तो मैंने बताया था कि आपको चार पांच चीजें याद रख लेनी है। पहला कि चालीस हजार करोड़ रुपए का निवेश आकर्षित करना इसका पहला उद्देश्य। दूसरा है कि भैया तीन यहां पर इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर्स निर्माणित करने हैं, निर्माण करने हैं, उनके बारे में करना। और तीसरा क्या है कि तीन सेंटर ऑफ एक्सीलेंस उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना करना, यह भी आप ध्यान रखिएगा। चौथा क्या है कि घरेलू या जो विदेशी निवेशक हैं उनके लिए ESDM पार्क स्थापित करना और विभिन्न सेमीकंडक्टर इकाइयों को के द्वारा जो है जो भी आ, आ, कंपनीज हैं उनको आकर्षित कर, निवेश आकर्षित करने के लिए सेमीकंडक्टर निर्माण में निवेश आकर्षित करने को बढ़ावा देना। और अंतिम है कि भैया चार लोगों, चार लाख लोगों को क्या करना, रोजगार के अवसर प्रदान करना। ये कंप्लीट आपकी आ, आ, जो है उत्तर प्रदेश की इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण नीति थी 2020 की। दोस्तों यहां से प्रश्न अगर आता है तो सीधे सीधे अगर आपको 50% बातें भी यहां पर याद रहती हैं तो आप आसानी से लिख सकते हैं। इस पूरे नोट्स के लिए, सभी चीजों के लिए हमारा कॉन्टैक्ट नंबर जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप जो है वहां पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हमारे पीडीएफ ले सकते हैं और निबंध की और मुख्य परीक्षा के नोट्स आप यहां से ले सकते हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।